नमस्कार प्रणाम मेरे भाई लोग, आज मैं बताऊंगा कि तीन चार महीना के भीतर सबसे तेजी से वायरल होने वाला गाना कौन कौन सा है, सबसे ज़्यादा बजने वाला गाना कौन कौन सा है। तो चलिए हम आपसे बताते हैं। पहले पे आता है patna se chalta dawaiya. मेरे भाई लोग, ये जो पटना पे चलता दवाईयां, ये Ranjit Singh जो इसके सिंगर हैं, जो कि बहुत अच्छा गाए हैं और यह गाना बहुत ज़्यादा मतलब चल रहा है मार्केट में और रील भी बहुत ज़्यादा बन रहा है, आप लोग देख सकते हैं इधर। और दूसरा पे आता है Chandan Chanchal का गाना, जो कि devra dhodi chatna ba। ये भी गाना बहुत तेज़ी से चला और बहुत वायरल भी हुआ और बहुत ज़्यादा रील भी बना, जो कि सबसे ज़्यादा यही गाना चल रहा है। और इस पर थोड़ा अश्लीलता को लेकर इस पर कुछ लोग हैं Chandan Chanchal को उल्टा सीधा बोल दिए, लेकिन इतना बस मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ, अगर ये गाना अश्लील है तो इतना चल क्यों रहा है? इसका मतलब ये पूरा अपना भोजपुरी समाज अश्लील है, ये बताइए ना। अगर अश्लील होता तो लोग नहीं सुनते, लेकिन बहुत ज़्यादा इसे लोग सुन रहे हैं, समझ जाइए। अच्छा गाना उतना नहीं चल रहा है, लेकिन अश्लील गाना कहाँ तक कितना मिलियन पहुँच जा रहा है। तो दूसरे पे मेरे भाई लोग देख सकते हैं ये गाना आ रहा है। और तीसरा पे आता है ट्यूशन में लड़का पसंद बा, जो कि tuntun lal yadav जी का है। यह गाना डिलीट कर दिया गया, लेकिन ये भी गाना बहुत तीन चार महीने के अंदर बहुत तेज़ी से वायरल हुआ, बहुत दबा के वायरल हुआ, इसका कोई रिकॉर्ड न रहा, समझ जाइए, इतना तेज़ी से वायरल हुआ यह गाना और बहुत अच्छा चला, रिस्पॉन्स दिया, लेकिन इसे डिलीट मार दिया गया कोई मतलब झमेला मेला करके। और ये मत फिर भी फिलहाल ये बज रहा है, किसी और चैनल पे चढ़ाए हैं लोग, बज रहा है, मार्केट में चल रहा है। और चौथा गाना है मेरे भाई लोग बरखा बरखे चाहे बम बरखे, ये भी tuntun lal yadav जी का है, आप लोग सुन सकते हैं, वर्तमान में चल भी रहा है बहुत तेज़ी से, वायरल भी चल रहा है, जो कि रील भी बहुत ज़्यादा बन रहा है। ये भी गाना बहुत अच्छा है और बहुत तेज़ी से बाज रहा है। चौथा है, पांचवा है मेरे भाई लोग tuition wali, khesari lal yadav जी का। khesari lal yadav जी का ये भी गाना बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स, सत्रह मिलियन लमसम ये भी पहुंच गया, ये भी गाना बहुत अच्छा बज रहा है tuition wali. तो यही पाँच छः गाना है मेरे भाई लोग जो कि वर्तमान में मतलब ज़्यादा बज रहे हैं। यह गाना अगर मतलब हमारे यूपी बिहार में जब लगन का समय होता होता है, उस समय अगर यह रिलीज हुआ होता, अपलोड हुआ होता यूट्यूब पे, तो पचास मिलियन सौ मिलियन तक क्रॉस कर गया होता, क्योंकि उस समय ज़्यादा मतलब लोग डीजे पे बजाते हैं और सुनते हैं और इंजॉय करते हैं। सही बात है या गलत बात है, इतना बताइए। हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ मेरे भाई लोग, यह गाना अगर मतलब लगन के समय अपलोड हुआ होता तो बहुत तेज़ी से वायरल होता, बहुत ज़्यादा बजता, क्योंकि यह गाना डांस करने लायक है और जो कि ये मतलब लड़के इंजॉय करते हैं उस टाइप का है और चल भी रहा है मार्केट में। बस नमस्कार, प्रणाम, आप सभी को पैर छू गए।